Hello friends, welcome again to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं i20 की Sales Figures को लेकर। i20 पाँच नवंबर 2020 को लॉन्च हुई थी, मार्केट में आई थी और मार्केट में आते ही ये तहलका मच गया था कि ये पिछली i20 से भी ज़्यादा सेल्स होगी इसकी। पिछली i20 की लगभग 9000 के लगभग सेल्स हो जाती थी हर मंथ और टॉप टेन की लिस्ट में हमेशा वह बनी हुई रहती थी। लेकिन क्या new i20 भी टॉप टेन में रह पा रही है या नहीं, या उसकी सेल्स भी ज़्यादा हो रही है या नहीं, इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो अगर आज को आज का वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आज के वीडियो में हम old i20 और new i20 की लास्ट सिक्स मंथ की सेल्स को कंपेयर करने वाले हैं, यानी कि नवंबर में new i20 launch हो गई थी और elite i20 discontinue हो गई थी। तो नवंबर से पहले की सिक्स मंथ की तो elite i20 की Sales Figures को कंपेयर करने वाले हैं और नवंबर के बाद की सिक्स मंथ की new i20 की Sales Figures को कंपेयर करने वाले हैं। हम कंपेयर करने वाले हैं i20 2020 नवंबर से लेके अप्रैल 2021 तक की सेल्स फिगर को और elite i20 की मई 2020 से लेकर अक्टूबर 2020 की सेल्स फिगर को। तो चलिए अब बात करते हैं elite i20 2020 की सेल्स को। मई 2020 में elite i20 की आठ सौ अठहत्तर यूनिट्स बिकी थी और शायद ये बी एस सिक्स अपडेट नहीं करने की वजह से इतनी कम बिकी थी। और जून 2020 में elite i20 की सत्ताईस सौ अट्ठारह यूनिट्स बिकी थी और फिर जुलाई 2020 में elite i20 की छः हज़ार तीन सौ चवालीस यूनिट्स बेची गई थी मार्केट में। अगस्त 2020 में सात हज़ार सात सौ पैंसठ यूनिट्स elite i20 की मार्केट में बेची गई थी। और ये जो भी मैं सेल्स फिगर्स आपको बता रहा हूँ ये मैंने इंटरनेट से ही उठाई है, तो शायद कोई सेल्स फिगर्स में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। अब बात करते हैं elite i20 की लास्ट दो मंथ की सेल्स की, यानी कि नवंबर पाँच नवंबर 2020 को तो new i20 launch हो गई थी, तो उससे पहले यानी कि दो मंथ्स पहले सभी लोगों को पता था कि i20 new आने वाली है। फिर भी old i20 की सेल्स पर एक इंच तक का भी फ़र्क नहीं पड़ा। जैसा कि आप देख सकते हैं सितंबर 2020 में नौ हज़ार आठ सौ बावन यूनिट्स बेची गई थी, वो भी elite i20 की। और अक्टूबर में भी आठ हज़ार तीन सौ निन्यानवे यूनिट्स बिकी गई थी, यानी कि लगभग हज़ार यूनिट्स ही कम हुई थी और अगले महीने new i20 launch होने वाली थी। और new i20 की लॉन्च होने के बाद भी elite i20 की लगभग छः हज़ार यूनिट्स बिक गई थी। तो अब बात करते हैं new i20 की सेल्स फिगर की। पाँच नवंबर 2020 को new i20 launch हुई, उसके बाद नवंबर में उसकी यूनिट्स बेची गई नौ हज़ार छियानवे, जिसमें कि न्यू और ओल्ड दोनों i20 शामिल थी, क्योंकि नवंबर में new i20 launch ही हुई थी, उसकी बुकिंग ही चल रही थी और डिलीवरी बहुत ज़्यादा कम हुई थी।
और जो पुराना स्टॉक था पुरानी i20 का, उसको क्लियर किया जा रहा था। तो लगभग चार हज़ार के लगभग new i20 बिकी थी और लगभग ये बची हुई पाँच हज़ार है ना, ये old i20 बिक गई थी। यानी कि new i20 के लॉन्च होने के बाद भी old i20 बिक रही है। और दिसंबर में आठ हज़ार चार यूनिट्स new i20 की बेची गई। जनवरी 2021 में, यानी कि न्यू साल आ गया है 2021, इसमें आठ हज़ार पाँच सौ पाँच यूनिट्स new i20 की बेची गई। और मैं जानकारी के लिए आपको बता दूं, elite i20 थी ना जो पुरानी वाली, वह टॉप टेन में हमेशा बनी हुई रहती थी, लेकिन जो ये new i20 आई है ये टॉप टेन की लिस्ट से बाहर हो गई है और ये लगभग पंद्रह सोलह नंबर पे रहती है। फरवरी 2021 में new i20 की सेल्स 9001 यूनिट्स थी और मार्च 2021 में 9045 यूनिट्स थी। और अप्रैल में तो इसकी सेल्स ज़्यादा ही घट चुकी है।
अप्रैल 2021 में तो कंपनी लगभग 5002 यूनिट्स ही बेच पाई new i20 की।
इन सभी सेल्स फिगर्स को देखकर आप पता लगा ही सकते हैं कि कौन सी i20 लोगों को ज़्यादा पसंद थी और शायद से new i20 की प्राइस ज़्यादा होने की वजह से इसकी सेल्स पर असर पड़ा है। वैसे तो सेल्स बराबर ही है, लेकिन अभी 2021 चल रहा है जिसके मुकाबले इसकी सेल्स कम है, क्योंकि पहले सेल्स कम होती थी लेकिन अब बाकी कार की सेल्स ज़्यादा हो रही है, इसी कारण ये टॉप टेन से भी बाहर निकल चुकी है। जब कोई कार ब्रांड बन जाती है और ज़्यादा बिकने लग जाती है तो कंपनी उसके प्राइसेज को बढ़ा देती है और ऐसा ही new i20 के साथ हुआ। बहुत सालों से new i20 market पर राज कर रही थी और हमेशा टॉप टेन में, टॉप फाइव में भी रहती थी। तो कंपनी ने सोचा है कि इसकी प्राइस को बढ़ा देते हैं और इसकी प्राइस बढ़ाने से इसकी सेल्स फिगर तो उतनी ही है लेकिन ज़्यादा नहीं बढ़ पाई, क्योंकि अप्रैल में तो इसकी सेल्स फिगर पाँच हज़ार तक ही आ गई थी। और ये कैसे हुआ ये तो मुझे भी नहीं पता, क्योंकि जनवरी, फरवरी, मार्च और दिसंबर, नवंबर इन सभी मंथ्स में आठ हज़ार से लेकर नौ हज़ार यूनिट्स तक सेल हुई है और ये अप्रैल में पाँच हज़ार यूनिट्स ही कैसे बेच पाई ये तो अभी तक किसी को भी नहीं पता है। लगता है शायद अप्रैल मंथ्स में डिलीवरी कम दी गई है। new i20 और old i20 के बारे में जो भी आपके मन में क्वेश्चंस है, सजेशंस है, वो आप कमेंट में बताना। New i20 versus old i20 के और आपको क्या-क्या कंपैरिजन वीडियोस चाहिए, या new i20 और old i20 में क्या-क्या गड़बड़ की गई है कंपनी ने, क्या-क्या फीचर्स कम कर दिए, ज़्यादा कर दिए, जो भी आपके मन में है इन दोनों कार्स के बारे में आप कमेंट कर सकते हैं। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.